Hi friends, welcome to back my channel. kaise हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मेथी के वड़े की रेसिपी, जो आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। अगर अगर पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ये देखिए, मैंने धन वो मेथी ले लिया है, इसको मैंने अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है और इसको सुखा लिया है। मेथी में हमारी जो है पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप चाहे तो इसको तोड़ भी सकते हैं, इसमें डंठल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। पत्ते पत्ते लिए हैं सिर्फ मैंने। और अभी लेंगे मिक्सी का जार, उसमें मैंने लिया है लहसुन की कली पाँच से छः और दो हरी मिर्च कटी हुई और तीन लिए हैं मैंने अदरक के टुकड़े और तीन चम्मच हम ऐड करेंगे साबुत धनिया और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे सौंफ और आधा चम्मच मैंने लिया है इसमें अजवाइन और इसको हम दरदरा मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, हमें इतना दरदरा मसाला रखना है, इसको बारीक बिल्कुल भी नहीं पीसना है। मेथी को रख देते हैं और मसाले को साइड में। तो चलते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। ये ले मैंने लिया है डेढ़ कप पोहा, जो हम डेली यूज़ में बनाते हैं, आप उसका यूज़ कर सकते हो। और इसको मैंने तीन बार पानी से वॉश कर लिया है अच्छे से। इसमें पोहे में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल सूखा सूखा सा लग रहा है ना फ्रेंड्स। इसको हम रख देते हैं साइड में जब तक हम कर लेते हैं मसाला तैयार। एक बड़ा बर्तन लिया है, उसमें मैंने ऐड कर दिया है मेथी और एक लिया है बड़ा प्याज जो मैंने लॉन्ग पीस में कट किया है। प्याज को भी डाल देंगे और जो हमने मसाला ग्राइंड करके रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और इन सभी को हम कर लेंगे मिक्स। याद रहे फ्रेंड्स, इसमें बिल्कुल भी पानी, एक बूंद भी पानी नहीं होना चाहिए। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से, ताकि जो प्याज है हमारी उसके सारे लच्छे खुल सकें। अभी हमें इसमें मसाले ऐड नहीं करने हैं। ये बड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब लेते हैं पोहे को। पोहे को भी हमें मैश कर लेना है अच्छे से। ये देखिए, एक डो के रूप में कर लेना है इसको। इसको भी हम मेथी में ऐड कर देंगे। और ढेर सारा मैंने इसमें डाला है धनिया। अगर आपको धनिया या कुछ इसमें से कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तीन चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है तिल। आप धुले हुए या बिना धुले जो भी आपके पास तिल हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। ये देखिए, और एक बार फिर से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें करेंगे मसाले ऐड। स्वाद के अनुसार आप नमक ले सकते हैं। आधा चम्मच मैंने इसमें डाला है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने इसमें लिया कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर और दो चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है शुगर, क्योंकि जो ये वड़े हैं ना फ्रेंड्स, थोड़े से खट्टे मीठे ही अच्छे लगते हैं। और अभी हम इनको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
ये देखिए, और बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे आधा कप बेसन। बेसन हमें बिल्कुल थोड़ा ही यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देख देखिए फ्रेंड्स, हमने शुरू से लेके अब तक की इसमें कहीं भी पानी का यूज़ नहीं किया है। और जो हमारा डो तैयार हो गया है उसको कर लेंगे साइड में और हल्का सा तेल लगाएँगे और जो हमारा डो है उसमें इसको मिक्स कर लेंगे। हैंड वॉश करेंगे, उसके बाद हम आटे के थोड़े थोड़े गोले बनाएँगे और उसको हम बड़े का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से। आप तो आप चाहे तो इनको टिक्की भी बोल सकते हैं। ये देखिए हथेली की हेल्प से हमें इसको गोल गोल बना लेना है। और ये देखिए मैंने सभी वड़े बनाकर बिल्कुल तैयार कर लिए हैं और मैंने कढ़ाई पहले से ही चढ़ा के रखी थी गैस के ऊपर। और गैस की फ्लेम रखेंगे हम slow to medium.
Services businesses are exciting only in the initial stages till you get your first few clients.
ये देखिए, और हमें बड़ों को कढ़ाई में डाल देना है।
After that, it becomes a frustrating journey where you as a business owner have
इसके बाद हम इनको जब तक इनकी साइड चेंज नहीं करेंगे, जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाते हैं नीचे से। ये देखिए हमारे जो वड़े हैं हल्के से सिक चुके हैं और अभी हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। ये देखिए सभी वड़ों को हमें उलट पुलट करके सेक लेना है जब तक कि इनका कलर ब्राउन नहीं हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, तिल कितने अच्छे लग रहे हैं ना हमारे, और ओनियन का जो ऊपर का जो पार्ट है वो दिखाई दे रहा है, कितने सुंदर लग रहे हैं ना देखने में। ये देखिए हमारे वड़े हैं जो फ्राई होके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप चाहें तो इनको ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए हमारे वड़े तैयार हो गए हैं और अभी हम इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ऊपर से ये फ्रेंड्स क्रिस्पी रहते हैं और अंदर से थोड़े सॉफ्ट रहते हैं। ये देखिए मैं आपको दूसरा बैच भी डाल के दिखाती हूँ। कढ़ाई में जितने बनते हैं उतने ही वड़े हमें ऐड करने हैं। ये देखिए इनको भी हम उलट पुलट करके ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। ये भी ब्राउन हो चुके हैं और इनकी साइड चेंज कर देंगे। इसके बाद हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे कि आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। ये देखिए सभी वड़े मेरे तैयार हो चुके हैं। लग रहे हैं ना फ्रेंड्स बहुत अच्छे देखने में और खाने में भी उतने ही अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए कर चलते हैं सर्व करने की तरफ। ये देखिए आप इसको चटनी या सॉस, खट्टी मीठी चटनी जो भी आपके पास हो उसके साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। आप मॉर्निंग में इसे नाश्ते में भी कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।